नमस्कार दोस्तों, phool bageecha चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करते हैं cocopeat की। ये देखिए cocopeat का ब्लॉक है। इसको मैं nursery से लेके आया था, लोकल nursery से ही, और ये मैं एक सौ साठ रुपये का लेके आया था। ये पाँच किलो का ब्लॉक है और ये डेढ़ सौ से लेकर दो सौ, तीन सौ तक के बीच में आपको आसानी से मिल जाता है। और ये अलग अलग ब्लॉक साइज़ में आता है। ये पाँच किलो का है, आपको मार्केट में एक किलो एक किलो का ब्लॉक भी मिल जाएगा और दो किलो का भी मिल सकता है। तो आइए आज हम इसको यूज़ करना सीखते हैं। तो चलिए मैं इसके पैकिंग खोलता हूँ। ये प्लास्टिक में रैप होता है और ये बिल्कुल कॉम्प्रेस्ड फॉर्म में होता है। पाँच किलो का है, लेकिन ये एक्सपेंड होने के बाद आपको कम से कम इसको, इसका फोर टाइम्स आपको मिल जाएगा। देखिए कॉम्प्रेस फॉर्म में बिल्कुल अच्छे से ये दबा देते हैं मशीन से। आप देखो बहुत ज़्यादा टाइट है। तो इसको यूज़ करने के टाइम इसको पानी में पहले सोक करना पड़ेगा और इसको हम पानी में भिगो के इसको पहले इसमें जो सॉल्ट है वो निकाल लेंगे। वो सॉल्ट निकालना क्यों ज़रूरी होता है मैं आपको ये भी बताऊंगा। अब इसको यूज़ करने के दो तरीके हैं, या तो आप एक साथ ही इसको एक्सपेंड कर लो पानी में भिगो के, या आपको जितना ज़रूरत हो उसके हिसाब से आप इसको थोड़ा-थोड़ा यूज़ कर सकते हो। तो चलिए हम इसको हम पानी में डुबोते हैं। ये मैंने टब में लगभग दस लीटर के आसपास पानी लिया है। अब मैं इसमें cocopeat के ब्लॉक को इसमें सोक कर दूंगा ताकि वो वहाँ से पानी एब्जॉर्ब कर सके। जो हम पॉटिंग मिक्स तैयार करते हैं उसमें cocopeat बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है। इसके दो रीज़न है। एक तो इसकी वाटर रिटेंशन प्रॉपर्टी है, ये पानी को अपने अंदर सोख के रखता है, इसीलिए हम मतलब गर्मी में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा लाभदायक है। और दूसरा ये मिट्टी को पोरस बनाता है, जिससे जो इसकी जड़ें हैं पौधे की वो बहुत ही अच्छे से फैल जाती हैं। और सीडलिंग्स जो हम ग्रो करते हैं उसके लिए भी बहुत ही अच्छा मीडियम है ये। और जो हाइड्रोपोनिक मेथड होता है उसमें भी हम इसका यूज़ करते हैं। ये देखिए मैंने इसको डुबोया था, अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, और ये देखिए इसने अपना ये सो करके धीरे धीरे इसके जो रेशे हैं ये बाहर आने लगे हैं। देखिए पानी सोख गया है और आप ध्यान से देखें, ये देखिए बिल्कुल सोख के लूज़ हो चुका है। मैं एक पार्ट को ही इसको सोक किया है मैंने और मैं उसी को निकाल के दिखाऊंगा। ये देखो मैं इसको निकालता हूँ इस तरह से, देखो बिल्कुल जो कंप्रेस फॉर्म में था, जो इतना हार्ड था, वो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। ये देखिए अब मैं आपको इसको उठा के दिखाता हूँ। ये देखिए ये बिल्कुल इसके जो रेशे हैं वो लूज़ हो चुके हैं इस तरह से। ये जो जो कोकोनट होता है उसका जो छिलका होता है ये उसी से बनता है। अगर आपको थोड़े अमाउंट में चाहिए तो आप इसको घर पे भी आसानी से बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाता है। मैंने इस पर एक वीडियो बना रखी है, मैं उसका लिंक शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब मैं आपको बताऊंगा इसको पानी में भिगोना क्यों ज़रूरी है, पानी में से निकालना क्यों ज़रूरी है। ये देखिए इसको मैं आपको बैक करके दिखाता हूँ। यहाँ भी देखिए बिल्कुल ये सॉफ्ट हो चुका है।
मोस्टली कोकोनट साउथ में होता है और वहाँ पे जो इसको हम जब निकालते हैं मशीन में, मशीन से, तो वहाँ पे जो पानी यूज़ करते हैं वो सी वाटर यूज़ करते हैं और सी वाटर में बहुत सारे सॉल्ट होते हैं जो पौधे के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसको अच्छे से पानी में डुबो के हमें वो सॉल्ट निकालना होता है। अगर सॉल्ट आप नहीं निकालेंगे तो हो सकता है आपके, आपका पौधा मर भी जाए। आप इसको अच्छे से पानी भीगने दें और एक दो बार इसको हिलाते रहें और फिर अब हम इसको क्या करेंगे, इसको, इसके पानी को अच्छे से निचोड़ लेंगे ताकि पानी के साथ साथ वो सॉल्ट भी उसमें मिक्स होके बिल्कुल बाहर निकल जाए। ये देखिए, इसको मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखो इसमें इतना पानी निकल रहा है। तो अभी बात करते हैं वाटर रिटेंशन प्रॉपर्टी की, यही प्रॉपर्टी है वो। और अब देखो आप इस तरह से निकाल के अपने बाहर निकालो इनको और बा, बारी बारी से पूरे को इसी तरह से निचोड़ के बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इनको गोला बना दिया है और पूरा जो सॉल्ट था वो पानी के साथ बाहर निकल चुका है और अब ये बिल्कुल हम यूज़ कर सकते हैं। लेकिन बस एक काम और करेंगे, इसको भी हम धूप में अच्छे से सुखा देंगे। कई बार शिकायत आती है कि इसे फंगस लग जाती है, तो आप इसको धूप में अच्छे सुखाएं उसके बाद यूज़ करें तो ऐसी कोई दिक्कत कभी आएगी नहीं। वैसे तो आप इसको अभी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन धूप में सुखा के करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये देखिए मैंने बिल्कुल वन फिफ्थ पार्ट लिया होगा, उसमें से इतना सारा cocopeat हमने तैयार कर दिया है। पाँच किलो का ब्लॉक लगभग लगभग दस से बारह मीडियम साइज़ के गमलों के लिए बिल्कुल सही रहता है। ये देखिए मैं बात कर रहा था कि इसको हम सीलिंग यूज़ करते हैं, गेंदे को, गेंदे के फूलों को या कोई भी आपको सीलिंग तैयार करनी हो, इसमें आप आसानी से उसको कर सकते हैं। बस एक बात का विशेष ध्यान रखें कि इसके अंदर कोई अपनी इसका ये न्यूट्रल पीएच होता है, लेकिन इसके अंदर कोई न्यूट्रिएंट नहीं होता, तो आपको साथ में खाद यूज़ करनी पड़ेगी। इसीलिए सिर्फ और सिर्फ इसमें कभी भी पूरे प्लांट को ग्रो ना करें। सीडलिंग के लिए बहुत अच्छा है, आपको सीडलिंग तैयार करनी है आप cocopeat में तैयार कीजिए, बेस्ट चाहिए। और इससे एक फ़ायदा और होता है कि ये जो पौधे की मिट्टी है उसको हल्का कर देता है, तो गमला भी हल्का हो जाता है, आप इसको आसानी से मूव कर सकते हैं घर में, बालकनी में, बालकनी से अंदर। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को मेरे और कमेंट।